Welcome back to Quora Ads course, myself Umar Tazkeer. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Attribution मॉडल और क्लिक थ्रू विंडो क्या होती है और व्यू थ्रू विंडो क्या होती है Quora Ads के अंदर, इसकी हम लोग बात करेंगे। कन्वर्जन से रिलेटेड ये टॉपिक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर जो Quora Ads है वो किस टाइप का Attribution मॉडल को यूज करता है। तो Quora Ad last click attribution model को यूज करता है, बहुत ही ज्यादा पॉपुलर Attribution मॉडल है ये। अब ये लास्ट क्लिक Attribution मॉडल का क्या मतलब होता है और Attribution मॉडल का क्या मतलब होता है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। तो अगर मुझे कोरा के प्लेटफॉर्म के ऊपर कोई ऐड दिखा, मैंने उस ऐड के ऊपर क्लिक किया, मैं एक लैंडिंग पेज के ऊपर गया, बट वहां पर मैंने कोई भी कन्वर्जन नहीं किया, और जिस कन्वर्जन की मैं बात कर रहा हूँ वो ऑलरेडी जो कन्वर्जन है वो Quora Ads प्लेटफॉर्म के अंदर डिफाइंड है और पिक्सल भी हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर लगा हुआ है। बट एज अ यूजर मैंने उस ऐड को देखा, उसके ऊपर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मैं लैंडिंग पेज के ऊपर जाता हूं बट कन्वर्जन नहीं करता हूं, ठीक है। कन्वर्जन मैं किसी दूसरे तरीके से कर देता हूं जाकर बाद में। फॉर एग्जांपल जब मैं लैंडिंग पेज के ऊपर जाता हूं तो हो सकता है मुझे उस Website का, उस लैंडिंग पेज का जो यूआरएल हो वो ध्यान हो गया हो, ठीक है, और उस यूआरएल को मैं बाद में कभी दो दिन बाद, चार दिन बाद, छः दिन बाद एंटर करता हूँ और वहां पर जाकर कन्वर्जन कर देता हूँ। तो एक्चुअली जो कन्वर्जन हुआ है उसका क्रेडिट किसको जाना चाहिए? पेड एड्स को जाना चाहिए, किसी स्पेसिफिक कैंपेन को जाना चाहिए, या वो जो कन्वर्जन है वो डायरेक्ट को एट्रीब्यूट हो जाएगा क्योंकि इस बार मुझे उस लैंडिंग पेज का, उस Website का यूआरएल बता दो, मैंने डायरेक्टली यूआरएल को मेंशन किया और वहां से मैंने कन्वर्जन कर लिया। तो आखिर ये जो कन्वर्जन है ना, ये किसको एट्रीब्यूट होगा, इस चीज को डिसाइड करते हैं Attribution मॉडल। तो वैसे तो अगर हम अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स की बात करें, जैसे Google Ads की बात करें, तो बहुत से different different types of Attribution model को वो सपोर्ट करता है, काफ़ी एडवांस प्लेटफॉर्म है वो एड्स का। यहाँ पर अगर मैं Quora Ads की बात करूँ तो ये बहुत ज़्यादा हमें Attribution मॉडल्स को सेलेक्ट करने के या उनके बीच में चूज करने का ऑप्शन नहीं देता है। यहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट एक लास्ट क्लिक Attribution मॉडल ही मिलता है, तो आपको उसी से काम चलाना पड़ेगा। अब लास्ट क्लिक Attribution मॉडल का सीधा सा मतलब ये होता है कि जिस भी चीज से लास्ट क्लिक आया हुआ है, जिस भी ऐड से लास्ट क्लिक आया हुआ है कन्वर्जन से पहले, मतलब मैंने अभी कन्वर्जन किया उससे पहले मैंने जिस भी ऐड के साथ इंटरेक्ट किया था उस ऐड को जो है वो कन्वर्जन जो है वो एट्रीब्यूट हो जाएगा। फाइन, कि भाई इस पर्टिकुलर ऐड से कन्वर्जन आया। तो मान लेते हैं अगर मैंने कन्वर्जन करने से पहले दो एड्स के साथ इंटरेक्ट किया था, जिस-, जिससे मैंने सबसे लास्ट में इंटरेक्ट किया था जिस ऐड से, उस ऐड को या उस एड ग्रुप को या उस कैंपेन को जो मेरा कन्वर्जन है वो एट्रीब्यूट हो जाएगा। फाइन, तो अभी आपको ये बात समझ में आ गई कि ये लास्ट क्लिक Attribution मॉडल के ऊपर चलता है। और अब हमें समझना है कि आखिर क्लिक थ्रू विंडो क्या होती है या व्यू थ्रू विंडो क्या होती है। देखो, क्लिक थ्रू विंडो का मतलब ये होता है कि हमें एक सेटिंग करने का ऑप्शन मिलता है कि हम क्या चाहते हैं कि अगर कोई पर्सन हमारे ऐड के ऊपर क्लिक करे और ऐड के ऊपर क्लिक करने के बाद कितने दिनों के अंदर अगर वो कन्वर्ट करता है तो मैं मान के चलूंगा कि वो वाला कन्वर्जन उस ऐड को एट्रीब्यूट हो जाए या वो वाला कन्वर्जन उस ऐड को एट्रीब्यूट हो जाएगा। This is basically click through window. अब क्लिक थ्रू विंडो का जो मैक्सिमम टाइम होता है वो 90 डेज का होता है, मतलब एक दिन से 90 डेज के बीच में आप सेट कर सकते हैं। बट Quora Ads का प्लेटफॉर्म जो कि अभी मैं दिखाऊंगा आपको, बाय डिफॉल्ट आपको 28 डेज की जो यहाँ पर Attribution विंडो है क्लिक थ्रू रेट के अंदर वो आपको प्रोवाइड करता है, जो कि बेहतर भी है, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो अगर आप कोरा के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आएंगे और यहाँ से आप अकाउंट सेटिंग्स में जाएंगे एक बार, तो अकाउंट सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पर देखो आपको कन्वर्जन विंडो का ऑप्शन दिख रहा है और यहाँ पर आपको क्लिक थ्रू विंडो और व्यू थ्रू विंडो का ऑप्शन दिख रहा है। मैं एडिट करता हूँ एक बार। तो क्लिक थ्रू विंडो में आप 90 डेज कर सकते हैं। जैसे अगर मैं 100 डेज करूँ तो आप देखो यहाँ पर आपको एरर दे देगा कि एक से 90 डेज के बीच में ही आप कर सकते हो। 28 डेज जो आपको बाय डिफॉल्ट मिलता है उसी को आपको यूज करना है। इसका मतलब ये कि अगर किसी ने आपके ऐड के ऊपर क्लिक किया, उसके साथ इंटरेक्ट किया, तो उसके 28 दिनों के अंदर भी अगर वो कोई कन्वर्जन करता है आपकी Website के ऊपर, या जो भी आपका डिफाइंड कन्वर्जन है आपकी Website के ऊपर वो करता है, लैंडिंग पेज के ऊपर करता है, तो वो वाला जो कन्वर्जन है वो जो है उसी पर्टिकुलर ऐड को जो है वो एट्रीब्यूट होगा। और ये सारा जो खेल है वो होता है कोरा पिक्सल की हेल्प से, क्योंकि वो आपके ब्राउजर में कुकी जो है वो ड्रॉप कर दी तो ट्रैक करती रहती है कि भाई हाँ ठीक है कि ये वाला जो पर्सन है ये हमारी Website के ऊपर आया हुआ था और इस पर्सन ने हमारे एक ऐड के ऊपर क्लिक किया था, अब ये अगर कन्वर्ट करता है, यही ब्राउजर से अगर कन्वर्जन होता है तो वो फिर आपको एट्रीब्यूट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़े से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है जब कुकीज़ वगैरह डिलीट हो जाती है, थोड़ी सी जो डेटा है वो रियल नहीं रहती है, थोड़े से डेटा में प्रॉब्लम आ जाती है। This is basically click through window. सीधा सा मतलब है कि क्लिक करने के कितने दिनों बाद तक अगर वो कन्वर्ट करे तो आप उसको कन्वर्जन में एट्रीब्यूट करना चाहते हैं। देन व्यू थ्रू विंडो, ठीक है, तो व्यू थ्रू विंडो का मतलब ये होता है जैसे वो क्लिक थ्रू है वैसे ये व्यू थ्रू है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि आपके ऐड के इंप्रेशन होने के बाद कितने दिनों के भीतर अगर वो कन्वर्ट हो तो फिर उस ऐड को वो एट्रीब्यूट है। जैसे किसी ने आपका ऐड देखा, उसका इंप्रेशन हुआ, व्यू किया केवल उसने, तो वही पर्सन अगर एक दिन के अंदर आपके लैंडिंग पेज के ऊपर जाकर कन्वर्ट हो जाता है, तो अगर मैंने व्यू थ्रू विंडो का जो यहाँ पर टाइम पीरियड है वन डे रखा हुआ है, तो फिर वो वाला जो कन्वर्जन है वो उस पर्टिकुलर ऐड को एट्रीब्यूट हो जाएगा व्यू थ्रू विंडो के थ्रू, ठीक है। तो व्यू थ्रू विंडो का जो टाइमिंग है वो अगर आप देखो तो वन डे है यहाँ पर, और जो क्लिक थ्रू विंडो की टाइमिंग है वो ट्वेंटी एट डेज है। बात समझ में भी आती, जिसने क्लिक किया उसको थोड़ा ज़्यादा मौका मिलेगा और जिसने क्लिक नहीं किया केवल व्यू किया उसको उतना ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। आई बिलीव ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि Attribution मॉडल की सेटिंग्स हमें कहाँ देखने को मिलती है। मैं यहाँ पर गया था अकाउंट सेटिंग्स में, और अकाउंट सेटिंग्स में आपको ये देखने को मिलेगी। आपको ऐसे टच नहीं करना इनको, जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेलेक्टेड है दैट इज एब्सोल्युटली फाइन, उसमें कोई भी आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप ऐसे ही रहने दें, ठीक है। बट आपको पता होना चाहिए कि इनका मतलब क्या है, क्योंकि कई बार रिपोर्टिंग में भी आपको ऐसे कॉलम सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.